Hello friends, solar Charcha with Krishna में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम एक mobile app के बारे में जानेंगे जो इजीली आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, बट इतना हेल्पफुल है कि किसी भी साइट पे यदि आपको वहाँ के lat long लेना है या वहाँ कोई शैडो ऑब्जेक्ट है जिसका आप ये जानना चाहते हो कि इसकी कितनी शैडो बनेगी सुबह आठ बजे या नौ बजे या शाम को चार बजे, कितनी लंबी शैडो बन सकती है इसकी, तो ये रेशो भी आप शैडो का इस ऐप से कैलकुलेट कर सकते हैं। साथ ही किसी भी लोकेशन की एक स्पेसिफिक टाइम की सन की पोजीशन मीन्स उसका एल्टीट्यूड एंगल क्या होगा या उसका एजिमथ एंगल कितना होगा, ये भी आप इससे कैलकुलेट कर सकते हो, जिसका हमें किसमें फ़ायदा मिलता है, या तो हम sun chart बनाने में इसका डेटा यूज कर सकते हैं या इंटर रो स्पेसिंग जब हम निकालते हैं तो उसमें भी हमें ये डेटा हेल्पफुल होता है। तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको प्ले स्टोर पे जाना है, sun locator लाइट के नाम से ये ऐप आपको मिल जाएगा, आप इसे इंस्टॉल कर लीजिए। एक बार जब आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे तो ये आपके ऐप लिस्ट में इजीली मिल जाएगा। अब आप देखो इसे सबसे ऊपर इसमें पोजीशन एंड टाइम है, इसमें आपके अलग-अलग ऑप्शन है, या तो हम लिस्ट से सर्च कर सकते हैं यदि मैंने कोई लोकेशन सेव कर रखी है, या मैं जीपीएस से भी उसे ट्रैक कर सकता हूं कि मैं जिस लोकेशन पे हूं वहां के lat long ये ऑटो सर्च करके उसे सेट कर देगा। साथ ही साथ अगर आप चाहते हो डायरेक्ट मैप में देखना है तो मैं ऐसे मैप ओपन कर लूँगा, जिस भी लोकेशन पे आप जाना चाहते हो आप उसको इसमें देखो, आप जैसे ये नज़ीराबाद में मैंने किया, ये इसके lat long आ गए, लटेरी में कर दिया, इसके lat long आ गए। मैं किसी भी, या मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ उस लोकेशन पे करके मैं ओके कर दूंगा तो ये वो lat long ले लेगा। तो एक तो आपको उस लोकेशन का lat long, latitude, longitude मिल गया। देन इसके बाद आप क्या करोगे, देखो जैसे अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस समय इस लोकेशन पे सन का एजिमथ एंगल देखो आप और सन का एलिवेशन देखो आप। यदि मैं चाहूँ मैप व्यू में जाके, ये मेरी लोकेशन है, मैं इसे जूम कर लेता हूँ थोड़ा। इस लोकेशन पे अब अभी के समय सपोज मैं सुबह दस बजे चाहूँ, माना मैं इस साइड पे जहाँ आया हूँ वहाँ एक उनका लिफ्ट टावर है जिसकी हाइट चार मीटर है, तो अब उसकी शैडो कितनी बनेगी ये चीज़ मुझे आप देखो सबसे ऊपर टॉप पे राइट हैंड पे दिया है shadow ratio one ratio one point one two. तो सुबह दस बजे सपोज इस लिफ्ट टावर की हाइट कितनी है, चार मीटर है, तो four into one point one two कर दूंगा तो मेरा जो shadow ratio है वो कैलकुलेट हो जाएगा कि सुबह दस बजे इस चार मीटर लिफ्ट टावर की जो शैडो है वो फोर पॉइंट कितनी बनेगी, एट बनेगी, ठीक है। तो इस तरीके से मैं किसी भी समय की निकाल सकता हूँ। आप सबसे नीचे देखो, ये टाइम सेलेक्ट करने का है, सात बजे आप देखो सबसे लंबी शैडो बन रही है, two ratio twenty eight point four. जैसे जैसे सन का एलिवेशन बढ़ेगा, ये देखो आप, ये सन जितना ऊपर जाता जाएगा solar आपकी शैडो जो है वो छोटी होती जाएगी, रेशो भी कम होता जाएगा। ये शाम हुई, फिर मेरा सन नीचे जाने लगा तो मेरी शैडो जो है वो फिर से उसकी लेंथ जो है वो बढ़ने लगी। तो किसी भी शैडो ऑब्जेक्ट का रेशो जो है उसकी शैडो का, वो आप इस ऐप से कैलकुलेट कर सकते हैं। टाइम आप इसमें सेट कर सकते हो। जैसे आप देख रहे हो, यदि मैं मोबाइल भी दाएँ से बाएँ कर रहा हूँ तो ये मेरा मूव कर रहा है। तो किसी भी लोकेशन का ट्रू साउथ भी आप इससे निकाल सकते हो एक्यूरेटली। आप देखो लेफ्ट हैंड पे सबसे ऊपर आपको कंपास का सिंबल दिख जाएगा, यहाँ से आप इसे निकाल सकते हैं। मेनली तो हमारा यही सन पोजीशन वाला जो इसमें ऑप्शन है यही हेल्पफुल है हम solar वालों के लिए। बाकी इसमें मॉर्निंग है, नून का है, आपका इवनिंग है, फोटोग्राफी, सारी चीज़ें इसमें आपको डिटेल मिल जाता है। ये आप देखो नीचे sun chart बना है आपका, डे का है, ये आपका ईयरली है। तो एक ही ऐप में आपको सारी जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मुझे sun chart बनाने में या साइट की थ्री डी डिजाइन बनाने में, जैसे latitude है, longitude है, या वहाँ जो भी शैडो ऑब्जेक्ट है उसकी शैडो मेजरमेंट करने के लिए जो भी डेटा चाहिए इस एक ऐप से मुझे मिल सकता है। तो आप आज ही इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, टोटली फ्री है ये। उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, एक नए डिस्कशन के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।